पितान सुषान सिंह राजपूत आत्मत्या मामला लगतार सुर्ख्यों में बना हुआ है और उन्होंने कहा है कि उन्हें बिना किसी पूर्व नोटिस दिये, मामले में कुछ भी नहीं किया जाना चाहिए उलेकनी है कि सुशान सिंग आत्मत्या मामले में आरोपी रिया चक्रवर्ती ने कल सुप्रिम कोच का दर्वाजा खट-कटाया था और पचना में दायर मुकदमे को मुंबई शिफ्ट करने की अपील की थी सुशान सिंग की आत्मत्या के बाद उनके परिवार और कई नेताओं ने मामले की जाच सीवियाई से कराने की थी इसी संबंध में एक याचिका सुप्रिम कोच में दाखिल की गई जिस पर सुप्रिम कोच ने गुरुवार को सुनवाई की सुप्रिम कोच ने सुशान सिंग की मौत के मामले में सीबियाई जाच की मांग वाली जनहित याचिका पर विचार करने से मना कर दिया है सुप्रिम कोच ने कहा कि याचिका करता अलग प्रिया का इस मामले में कोई फोकस नहीं है साथ ही कोच ने आज का करता को कहा कि बॉंबे हाई कोच जाएं अदालत ने इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा है कि इसका इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि कोई व्यक्ती अच्छा व्यक्ती था या बुरा व्यक्ती ये शेत्रा दिकार के बारे में भी है अगर आपके पास दिखाने के लिए कुछ ठोस है तो आप बॉंबी हाई कोट जाएं अब मामले की जाथ महराश्च वा बिहार पुलिस द्वारा होने से बहतर है कि प्रकरण की जाथ CBI ही करे सुप्रिंगोच के इंकार से पहले ही महराश सरकार ने भी मामले में CBI जाच कराने से इंकार किया है